Bank Nifty में अगर आपको बड़े मूव चाहिए तो इस वीडियो को पूरा देखिए। पिछले कई दिनों से मिलके इसने एक फ्लैग पैटर्न बनाया है। याद रखिएगा, फ्लैग पैटर्न हमेशा बुलिश पैटर्न होता है, लेकिन मार्केट में हमने पिछले चार पांच दिनों से लगातार, चार पांच दिन तो नहीं, हम कहेंगे कि पिछले डेढ़ हफ्ते से लगातार मार्केट में गिरावट है। इस गिरावट के चलते मार्केट ने यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, चवालीस हजार छह सौ पे मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनाने की कोशिश की और इसी को तीन बार टकरा चुका है मार्केट। और आपको पता ही है कि जहां पे बार बार मार्केट में सपोर्ट अगर टकराएगा तो फिर एक बहुत बड़ा Panic Selling, शब्द सुन के रखिए, Panic Selling आने में वक्त नहीं लगता है। तो Panic Selling का मतलब ये है कि मार्केट में बहुत जबरदस्त एक तरफा गिरावट होगा, उस समय आपको बहुत बड़े-बड़े पॉइंट्स मिलेंगे। और बड़े पॉइंट्स अगर कैप्चर करने तो आपको इन सब चीजों को थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा। मैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में भी आपको मैं इन सब चीजों को करके दिखाऊंगा कि मार्केट किस तरीके से बिहेव कर रहा है। देखिए, मार्केट को समझना हाथी घोड़े, अ, बहुत ज्यादा मुश्किल काम नहीं है। आप इसलिए नहीं समझ, समझ पाते क्योंकि आपने मार्केट को बड़ा कॉम्प्लिकेटेड कर रखा है। ध्यान से देखिए, मैं आपको सिर्फ तीन चार दिन का ही आपको मैं डेटा दिखाता हूं, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए, ये ग्यारह तारीख का मार्केट ऊपर गया, धड़ाम से नीचे गिरा। वो लेवल कहां से गया? चवालीस हजार सात सौ के पार से, ठीक है। अगले दिन मार्केट खुला, फिर धड़ाम से नीचे गिरा और यहां पे फिर आया छह सौ पे। चलिए एक बार हो गया। अगले दिन तेरह तारीख को मार्केट खुला, ऊपर गया, जैसे ही नाइन थर्टी को मार्केट क्रॉस कर रहा है, मार्केट धड़ाम से नीचे कर रहा है, मतलब मार्केट का एक रूटीन काम बन गया है, सीधा छह सौ पे। अगले दिन फिर वही हालत, मार्केट खुला, इस बार मार्केट ऊपर नहीं गया, मार्केट ऊपर जाने के बजाय शुरुआत से नीचे आने लगा और फिर से छह सौ के पास आया, यहां से मार्केट पुल बैक किया। तो पुल बैक का आप वहां पे ज्यादा टेंशन मत लीजिए। मेन है कि मार्केट तीन चार दिनों से लगातार उसी रेंज को आके पोक कर रहा है, धीरे धीरे उसको बोल रहा है कि भाई अब मुझे नीचे जाना है, बहुत देर मैं ऊपर रह चुका हूं। ऐसे समय पे आपको थोड़ा सा सजग रहना पड़ेगा। कब तक? अगर मार्केट जिस समय, याद रखिएगा, मार्केट अगर forty five thousand one hundred के ऊपर अगर क्लोज देना शुरू करे, क्लोज ये सोमवार को पता चलेगा, अगर क्लोज नहीं होता साढ़े तीन बजे से पहले, फिर से मार्केट अगर इसी रेंज पे अगर आ जाए तो फिर आपको Panic Selling देखने को मिलेगा। अब ये Panic Selling क्या है? Panic Selling का मतलब होता है कि मार्केट में जबरदस्त तेज गिरावट आएगा। ये गिरावट आपको सीधा forty three thousand eight hundred तक शुरुआत में लेके जाएगा, उसके बाद forty three thousand two hundred और उसके बाद फिर forty two hundred, forty two thousand.
तो इस तरीके से मार्केट काम करता है। मार्केट की चीजों को देखने के लिए आपको बस नजरिया चाहिए, चार्ट वही आपके पास, चार्ट वही हमारे पास, लेकिन फर्क होता है कि मार्केट के लेवल को अगर आपको देखना है कि मार्केट काम कैसा कर रहा है, हमेशा 15 मिनट साइकिल पे चले जाइए, क्योंकि 5 मिनट में आपको मार्केट समझ में नहीं आएगा। 5 मिनट में तो मार्केट आपको सिर्फ उतार चढ़ाव दिखाता है कि कहां से उठ रहा है कहां से गिर रहा है, लेकिन 15 मिनट आपको मार्केट का एक ओवरऑल व्यू देता है, एक ट्रेंड बता देता है कि मार्केट क्या काम करने वाला है अगले समय में, अगले आधे घंटे बाद, अगले 2 घंटे बाद, अगले 3 घंटे बाद क्या सिनेरियो कल का हो सकता है। देखिए मार्केट फिर से लगभग लगभग देखेंगे तो मार्केट आज जहां पे बंद हुआ था ना शुक्रवार को, वहीं से अगर फ्लैट भी अगर मार्केट ओपन होता है तो भी उम्मीद रखिए मार्केट फिर से नीचे आ सकता है, तब तक जब तक मार्केट 45,100 के ऊपर अगर क्लोज नहीं देता है। परेशानी की बात क्या है कि आप लोग मार्केट में आते हैं सिर्फ कॉल पुट लेने के लिए, बस यही गड़बड़ हो जाती है। लेवल्स को अगर ध्यान से देखना शुरू करेंगे आपको कभी भी मार्केट से शिकायत नहीं होगी। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।